Hello friends, welcome to Mani Tips. आज हम बात करने वाले हैं कि छोटे बच्चों के लिए कैल्शियम क्यों ज़रूरी है, छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी के क्या कारण हैं और हम कैसे पहचानेंगे कि हमारे बच्चे में कैल्शियम की कमी हो गई है और कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए हमें बच्चों को क्या देना चाहिए, कौन सी डाइट फॉलो करनी चाहिए और कौन से कैल्शियम रिच फूड देने चाहिए। तो इस वीडियो में मैं ये सारे टॉपिक्स कवर करने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो आइए चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, कैल्शियम एक ऐसा मिनरल है जो हर व्यक्ति के लिए ज़रूरी होता है। ये न सिर्फ बड़ों के लिए बल्कि छोटे बच्चों के लिए भी बहुत ही ज़रूरी है। छोटे बच्चों की फिज़िकल ग्रोथ के लिए, फिज़िकल डेवलपमेंट के लिए कैल्शियम जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर baby की बॉडी में कैल्शियम की कमी हो गई है तो इससे बच्चे की फिज़िकल ग्रोथ पर भी असर पड़ता है। देखिए, छोटे बच्चे जो बेसिकली सिक्स मंथ से बिलो हैं उनमें कैल्शियम की कमी होना एक नॉर्मल प्रॉब्लम है, क्योंकि छोटे बच्चे जो होते हैं वो केवल मिल्क पर ही डिपेंड होते हैं, या तो वो फार्मूला मिल्क पर डिपेंड होते हैं या फिर मदर मिल्क पर डिपेंड होते हैं। अगर आपका baby ठीक से फीडिंग नहीं ले रहा है तो हो सकता है उसकी बॉडी में कैल्शियम की कमी हो जाए। अब बात करते हैं कि कैल्शियम जो है छोटे बच्चों में क्यों ज़रूरी है। देखिए, छोटे बच्चों के फिज़िकल ग्रोथ के लिए, फिज़िकल डेवलपमेंट के लिए कैल्शियम जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल जो है निभाता है और बॉडी के लिए कैल्शियम जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। कैल्शियम से ही baby की मसल स्ट्रांग होती हैं, baby के बोन्स स्ट्रांग होते हैं और कैल्शियम से ही baby की मसल जो है, बोन्स जो हैं ठीक से काम करने में उनको हेल्प मिलती है। मैं आपको बता दूं, पहले वन ईयर में जो baby का जो बॉडी मास जितना बढ़ता है उतने ही baby का ग्रोथ भी होती है, उसी हिसाब से baby का वेट भी बढ़ता है। अगर आपके baby का बॉडी मास बिल्कुल ठीक है तो इसका मतलब है कि आपके baby को ठीक से कैल्शियम मिल रहा है, उसकी बॉडी में कैल्शियम जो है सफिशिएंट है, कोई कमी नहीं है। अब बात करते हैं कि बच्चों की बॉडी में कैल्शियम की कमी के क्या कारण हैं, कैल्शियम क्यों कम हो जाता है। देखिए, जो न्यूबॉर्न baby होते हैं, कुछ बच्चों में पाया जाता है कि जन्म के बाद वो ठीक से ऑक्सीजन नहीं ले पाते हैं, ऑक्सीजन की कमी रहती है, इसलिए उनको ऑक्सीजन लगाया जाता है। तो ऐसे बच्चे में आगे चल कर के कैल्शियम की कमी हो सकती है। या फिर अगर मदर को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो भी बच्चों में कैल्शियम की कमी देखने को मिलती है। और सबसे तीसरा और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपका baby प्री मैच्योर बॉर्न है और वो 32 वीक से पहले बॉर्न हो गया है तो ऐसे बच्चों में भी कैल्शियम की कमी देखने को मिल सकती है।
और सबसे लास्ट पॉइंट ये है कि अगर आपने अपने baby को काउ मिल्क देना स्टार्ट कर दिया है और उसकी एज अभी वन ईयर से बिलो है तो हो सकता है baby को कैल्शियम की कमी हो जाए, क्योंकि काउ मिल्क में वो सारे न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं कम होते हैं जो कि मदर मिल्क और फार्मूला मिल्क में होते हैं। इसलिए डॉक्टर और हेल्थ स्पेशलिस्ट हमें यही सजेस्ट करते हैं कि हमें वन ईयर से बिलो के baby को काउ मिल्क जो है नहीं देना चाहिए। और काउ मिल्क में कैल्शियम भी कम पाया जाता है कंपैरिजन टू मदर मिल्क और फार्मूला मिल्क। तो अब बात करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे baby में कैल्शियम की कमी हो गई है, हम कैसे पहचानेंगे कि baby को कैल्शियम की कमी भी हो सकती है। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि अगर आपका baby चिड़चिड़ा सा है, बच्चा बात-बात पर रोने लगता है, ठीक से खाना नहीं खाता या उसकी ग्रोथ ठीक से नहीं हो रही है, इसका मतलब है कि आपके baby में कैल्शियम की कमी हो सकती है। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आपके baby का ब्लड प्रेशर कम है या हार्ट बीट धीमी चलती है तो हो सकता है कि baby में कैल्शियम की कमी हो। कभी-कभी ये भी देखने को मिलता है कि कैल्शियम की कमी की वजह से ही baby के दांत निकलने में भी देरी हो जाती है, या फिर कुछ बच्चे जो होते हैं उनको रात में सोते समय बहुत ही ज़्यादा पसीना निकलता है, तो इसके पीछे भी कैल्शियम की कमी हो सकती है। तो ये तो हो गए सिम्टम्स कि हम कैसे पहचानेंगे कि baby को कैल्शियम की कमी है। अब बात करते हैं कि हम कैल्शियम की कमी को कैसे दूर कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको अपने baby की डाइट को चेंज करना होगा अगर वो सिक्स मंथ से एबव है। दूसरा पॉइंट ये है कि आप अपने baby को सूरज की धूप दिखाइए। आपको सूरज की पहली धूप दिखानी है। जैसे देखिए सात साढ़े सात तक तो धूप अक्सर निकल ही आती है, तो उस टाइम आपको baby को थोड़ी देर के लिए धूप में रखना है। इससे क्या होगा कि baby को विटामिन डी मिलेगा और विटामिन डी से ही कैल्शियम की मात्रा भी बढ़ती है। अब तीसरा पॉइंट ये है कि अगर आपने अपने baby को काउ मिल्क देना स्टार्ट कर दिया है और baby अभी वन ईयर से बिलो है तो आप काउ मिल्क को बंद कर दीजिए और baby को ब्रेस्ट मिल्क या फार्मूला मिल्क ही दीजिए, क्योंकि मदर मिल्क और फार्मूला मिल्क में जो ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स होते हैं baby की ग्रोथ के लिए वो काउ मिल्क में नहीं होता है। तो अगर आपका baby सिक्स मंथ से बिलो है तो आपको उसको प्रॉपर फीड देना है। अगर baby का मदर मिल्क से पेट नहीं भर रहा है या मदर मिल्क कम हो रहा है तो आप साथ में फार्मूला मिल्क भी बच्चे को दीजिए। और अगर आपका baby सिक्स मंथ से एबव है और आपने solid देना स्टार्ट कर दिया है तो आप बच्चे को कैल्शियम रिच फूड दीजिए या कैल्शियम सप्लीमेंट दीजिए, जिससे कि baby की बॉडी में अगर कैल्शियम की कमी है तो वो दूर हो जाए। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि आप अपने baby को मिल्क तो देती ही होंगी, उसके अलावा अगर आपका baby मिल्क कम पीता है या मिल्क में उतना इंटरेस्ट नहीं लेता तो आप दूध से बनी हुई चीज़ें दीजिए, जैसे दलिया, खीर, हलवा। आप जो भी बच्चे के लिए मीठा बना रही हैं उसमें मिल्क ज़रूर ऐड करिए। इसके अलावा आप बच्चे को ऑरेंज खिलाइए। अगर बच्चा ऑरेंज नहीं खा पा रहा है तो आप ऑरेंज जूस दीजिए। ऑरेंज में भी भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। तीसरा पॉइंट, आप बच्चे को बादाम खिलाइए। अगर baby के दांत अभी नहीं निकले हैं तो आप बादाम को मिक्सी में ग्राइंड कर सकती हैं और उसका पाउडर के फॉर्म में हर चीज़ में बादाम को ऐड करिए जो भी आप बच्चे को खिला रही हैं। तो इससे क्या होगा कि बच्चे की बॉडी में जो कैल्शियम की कमी है वो दूर हो जाएगी, क्योंकि बादाम में या ड्राई फ्रूट्स में कैल्शियम की भरपूर मात्रा होती है। अब फोर पॉइंट ये है कि आप अपने baby को रागी खिलाइए। आप रागी को किसी भी फॉर्म में दे सकती हैं, जैसे रागी का हलवा, रागी की खिचड़ी। रागी का हलवा कैसे बना सकते हैं इस पर मैं एक सीक्रेट वीडियो कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप चाहें तो वहाँ जा कर के देख सकते हैं। और मैंने दलिया भी छोटे बच्चों के लिए कैसे बनाना है उस पर भी मैं एक सीक्रेट वीडियो कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप चाहें तो वहाँ जा कर के देख सकते हैं। आपने एग देना शुरू कर दिया है, अगर आपका baby एग खा लेता है तो आप अपने बच्चे को एग खिलाइए, बॉयल एग खिलाइए, क्योंकि एग में भी कैल्शियम की भरपूर मात्रा होती है। हो सके तो अगर आपका baby एट मंथ कंप्लीट कर लिया है या वन ईयर का हो गया है तभी आप अपने बच्चे को एग खिलाइए। इसके अलावा ग्रीन वेजिटेबल्स भी आप baby को दे सकती हैं। तो ये है कैल्शियम रिच फूड जो आप अपने baby की डाइट में फॉलो कर सकती हैं और बच्चे की डाइट में शामिल कर सकती हैं। तो ये है मेरा आज का इन्फॉर्मेटिव वीडियो। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो इसको फटाफट लाइक कर दीजिए, जितना हो सके दूसरे पेरेंट्स के साथ इसको शेयर करिए जिससे कि उनकी भी हेल्प हो पाए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन ज़रूर हिट करिएगा जिससे कि मेरी अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।